हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं hamara pashudhan. मेरा नाम है संदीप सिंह और आज हम बात करेंगे कि जब भी हम नया बकरी फार्म शुरू करते हैं तो हमें कौन सी नस्ल की बकरी खरीदनी चाहिए, या फिर ये कहें कि बकरी की सबसे अच्छी नस्ल कौन सी है। तो इस वीडियो में आप लोगों को मैं ऐसी तीन चार बातें बताऊंगा जिन्हें अगर आप जान गए तो आप खुद ही ये पता कर पाएंगे कि आपके लिए सबसे अच्छी बकरी कौन सी है। और साथ ही साथ वीडियो के आखिरी में आप लोगों को मैं एक अपना सुझाव भी दूंगा जिससे कि आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिलेगी एक बकरी की अच्छी नस्ल सर्च करने में। तो चलिए वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं और आप लोगों को मैं एक के बाद एक पॉइंट बताता हूँ। सबसे पहले कुछ ज़रूरी जो अफवाहें हैं वो आप लोगों को मैं बता देता हूँ कि पहले चीज़ लोगों को बताया जाता है कि वातावरण के हिसाब से बकरी रखो, उद्देश्य के हिसाब से बकरी रखो, तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं होता है, क्योंकि हर एक बकरी की जो नस्लें हैं वो अपने भारत की हैं और भारत में आप कोई भी बकरी पाल सकते हो। यानी कि हमें बताया जाता है कि बीटल बकरी एमपी में सेट नहीं होगी या फिर वो ठंडे इलाके की बकरी है, यहाँ पर उसको नहीं रखा जा सकता। अगर ठंडे इलाके की हैं तो कितना ठंडा इलाका है ये आप लोग देखो, वहाँ का तापमान क्या रहता है और यहाँ का क्या रहता है। क्योंकि अगर मैं बात करूँ डेयरी फार्मिंग की तो एचएफ जो गाय है वो अमेरिका की गाय है, वहाँ का तापमान हमारे यहाँ से काफ़ी ज़्यादा अलग है और काफ़ी ज़्यादा ठंडा है। फिर भी जो वो एचएफ गाय हैं उसे राजस्थान के सीकर ज़िले में, जयपुर में काफ़ी आसानी से पाला जा रहा है और वो गायें काफ़ी अच्छे से वहाँ पर सर्वाइवल कर रही हैं। तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं होता है कि आप उन बकरियों को यहाँ पर सेट नहीं कर सकते। सिर्फ ज़रूरत है आपको अच्छे से सीखने की और मेहनत करने की। अगर आप लोग मेहनत करते हो तो आप लोग किसी भी बकरी को अपने फार्म पर सेट कर पाओगे। वो भी हो सकता है मैं आप लोगों को इसी वीडियो में बताऊं या फिर एक अलग वीडियोस के ऊपर आप लोगों को मैं बनाकर दूंगा कि आप किसी भी बकरी को सेट कैसे कर सकते हो। पहले एक चीज़ है कि जब भी आप लोग बकरी की नस्ल सर्च करें या फिर बकरी खरीदें तो सबसे पहला पॉइंट आप लोगों को ध्यान देना है वो है मार्केटिंग, कि आपके एरिया में किस बकरी की डिमांड ज़्यादा है और किस बकरी को आप लोग अपने एरिया में आसानी से बेच सकते हो। क्योंकि एक एग्जाम्पल आप लोगों को मैं चलो दे देता हूँ कि पंजाब का जो एरिया है वो है बड़ी बकरियों का एरिया, वहाँ की जो नस्लें हैं वो है बीटल, यानी कि बीटल बकरी की कीमत होती है पच्चीस से तीस हज़ार रुपये, बीस हज़ार रुपये से ऊपर ही होती हैं। और एक बिहार एरिया है जहाँ पर ब्लैक बंगाल जो नस्लें हैं वो ज़्यादा चलती हैं, उस बकरी की कीमत होती है छः से सात हज़ार रुपये, आठ हज़ार रुपये या पाँच हज़ार रुपये। तो वहाँ पर अगर आप बीटल बकरी का पालन करोगे तो आपसे बीटल बकरी वहाँ पर कोई नहीं खरीदेगा, क्योंकि वहाँ पर उन लोगों को काफ़ी सस्ती बकरियाँ चाहिए। ठीक इसी तरीके से अगर आप ब्लैक बंगाल नस्ल की बकरी का पालन पंजाब में करोगे तो वहाँ पर इनको कोई नहीं खरीदेगा या फिर बहुत ही कम लोग इन्हें खरीदना पसंद करेंगे। तो ऐसे एरिया का आप लोगों को ध्यान देना है।
कि आपके एरिया में किस बकरी की डिमांड ज़्यादा है और उसी तरह की बकरी का पालन आप लोगों को करना है। ठीक है, ये हो गई मार्केटिंग की बात, क्योंकि लोग इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, लोगों के बहकावे में आके किसी भी बकरी को अपने फार्म पे ले आते हैं। दूसरी चीज़ है, आप लोगों को किसी के बहकावे में ना आकर अपने खुद के अनुभव से काम लेना है। कैसे? कि आप अगर किसी बकरी फार्मर से पूछोगे कि बकरी की सबसे अच्छी नस्ल कौन सी है, तो वो उसी बकरी को सबसे बेस्ट बताएगा जिसका पालन वो अभी खुद कर रहा है। वो क्यों? उसकी मार्केटिंग को बढ़ाने के लिए। मैं नहीं कह रहा हूँ कि हर एक बकरी फार्मर गलत बोलता है, हो सकता है कि वो आपको सही राय दे रहे हो, लेकिन उनको नहीं पता है कि आपको क्या पसंद है, आपके लिए क्या सही है। ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोग आपको ये बोलेंगे कि आपको कम से कम चालीस हज़ार रुपये, पचास हज़ार रुपये की बकरी से बकरी फार्म की शुरुआत करनी चाहिए। तो ऐसा आप लोगों को बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि जहाँ पर आप चालीस चालीस हज़ार रुपये की दस बकरी खरीदोगे आपको चार लाख रुपए का खर्चा आएगा। वहीं पर अगर आप बीस हज़ार रुपये की बकरी खरीदोगे तो आपको उसी चार लाख रुपए में आप बीस बकरियां खरीद सकते हो और ज़्यादा बच्चे आप लोग तैयार कर सकते हो। और ये जो लोग बताते हैं ना पचास हज़ार रुपये का बकरा, एक लाख रुपए का बकरा, ये शौक पूरे करने वाली बात होती है। जो लोग काफ़ी पहले से बकरी फार्म कर रहे हैं ये वो लोग होते हैं जो कि शौक के लिए भी दो लाख रुपए का बकरा अपने फार्म पर ले आते हैं। आप लोगों को इतनी ज़्यादा महंगी बकरियां ना खरीद कर सस्ती सस्ती जो बकरियां हैं, मैं नहीं बोल रहा हूं कि बिल्कुल थर्ड क्लास बकरियां आप लोग खरीदें, लेकिन जो मीडियम बकरियां आप बोल सकते हैं उन्हें बीस से पच्चीस हज़ार रुपये की जो अच्छी बकरी होती हैं वो आप लोग अपने फार्म के लिए खरीदें। और दूसरी बात आप लोगों को ध्यान देनी है कि बकरी की ग्रोथ कैसी है, बकरी कैसे बच्चे देती हैं, बकरी के जो बच्चे हैं उनकी क्या कीमत होती है। क्योंकि अगर बकरी के नीचे अच्छा दूध होगा तो बकरी के जो बच्चे हैं उनकी ग्रोथ भी ज़्यादा होगी। समझ रहे हो आप? यानी कि ब्लैक बंगाल बकरी हैं वो ज़्यादा बच्चे देती हैं, यानी कि एक बार में तीन तीन चार चार बच्चे भी वो बकरी देती हैं, लेकिन उसके नीचे दूध बहुत काफ़ी कम होता है तो उसके जो बच्चे हैं वो ज़्यादा ग्रोथ कर ही नहीं पाते। वहीं पर अगर मैं बात करूं बीटल बकरी की या फिर जमुनापारी की या फिर सोजत सिरोही की, तो इन बकरियों के नीचे दूध अच्छा होता है तो इनके बच्चे काफ़ी अच्छे से ग्रोथ कर पाते हैं। तो ये चीज़ें भी आप लोगों को ध्यान देना है। ये नहीं कि भाई वो बकरी ज़्यादा बच्चे देती हैं तो मैं उसे रख लूँ, ठीक है। कुछ अच्छी बकरियों की जो नस्लें हैं वो भी आगे आप लोगों को वीडियो में मैं बताऊंगा, तो इन बातों का आप लोगों को ध्यान देना है। एक और चीज़ आती है खुद की पसंद, यानी कि अपने को क्या पसंद है। क्योंकि मैंने आप लोगों को बोल दिया कि जाओ आप लोग सिरोही बकरी का पालन कर लो, लेकिन हो सकता है कि वो बकरी आप लोगों को अच्छी नहीं लग रही हो, यानी कि जो बकरी मैं बता रहा हूँ आपको उसका पालन नहीं करना है। आपको अपने खुद का एक मन होता है पालने का, कि किसी को सोजत बकरी पसंद होती है, उसका कलर पसंद होता है, किसी को बरबरी पसंद होती है, किसी को बीटल पसंद होती है, तो अपनी पसंद के हिसाब से भी चलना है। वो कैसे? क्योंकि जैसा कि आप लोगों को मैंने बताया, अपने भारत में तीस से भी ज़्यादा बकरियों की नस्लें हैं और कोई भी बकरी की नस्ल बेकार नहीं है। आप किसी भी बकरी का पालन करो सारी बकरियां अच्छी होती हैं। आप लोगों को क्या ध्यान देना है मार्केटिंग का, कि आप किस बकरी को ज़्यादा आसानी से बेच सकते हो। और आगे अगर मैं बात करूं कि आप लोगों को अपने फार्म पर क्या करना है तो क्या नहीं करना है, ये आप लोगों को मैं बता देता हूं। आजकल एक ट्रेंड चला हुआ है, गुलाबी चमड़ी, लंबे कान, इनके पीछे लोग काफ़ी ज़्यादा भाग रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा पैसा इसमें बर्बाद कर रहे हैं। जैसा कि मैं आप लोगों को बताऊं, बकरी फार्म जो आप करते हो वो मीट के लिए करते हो, यानी कि मांस उत्पादन के लिए करते हो या फिर दूध के लिए करते हो, तो ना तो बकरी का चमड़ी बिकेगी, ना ही उसकी जो कलर है वो बिकेगा। बकरी काटने के बाद सारा कुछ फेंक दिया जाएगा, कान वगैरह सब कुछ, और उसका जो मीट है उसको इस्तेमाल किया जाएगा। तो जैसा कि मैंने बताया, आपको शुरू में शौक नहीं पूरे करना है इन चीज़ों पे पैसा बर्बाद करके। आप एक बकरी पचास हज़ार रुपये खरीद रहे हो, दो मीडियम बकरियां आप लोग पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये की खरीदो, ज़्यादा बच्चे होंगे, ज़्यादा प्रॉफिट आप लोगों को मिलेगा। क्योंकि अगर आप लोग सत्तर हज़ार रुपये की बकरी भी अगर खरीद के ले आते हो तो उसके बच्चे आप इतने महंगे नहीं बेच सकते हैं, क्योंकि ना तो आपसे इतने लोग जुड़े हुए हैं और ना ही इतना अनुभव आपको है। अगर एक बकरी आपकी मरती है तो काफ़ी बड़ा नुकसान आप लोगों को उठाना पड़ सकता है। चलिए अब हम बात करते हैं कि हमें क्या करना चाहिए, यानी कि मेरा एक सुझाव है वो आप लोगों को मैं दे रहा हूँ, जो कि किसी भी कारण से मैं अपने खुद के फ़ायदे के लिए नहीं बता रहा हूँ, ना ही किसी के नुकसान के लिए आप लोगों को मैं बता रहा हूँ। सीधी सी बात है, अगर आप लोगों को पसंद आए तो क्या करना है कि जहाँ के एरिया में आप लोग रहते हो वहाँ की बकरियाँ आप लोगों को लेनी है, जो उनमें से अच्छी अच्छी जो टॉप क्वालिटी की बकरियाँ हैं वो आप लोगों को खरीदनी है और उनको अपने फार्म पर रखना है। यानी कि वहाँ पर आपके एरिया में अगर बीस हज़ार रुपये की बकरी है, पंद्रह हज़ार रुपये की बकरी है, तो उनमें से अच्छी अच्छी बकरियाँ आप लोगों को छांटना है। उसके बाद आप लोगों को अच्छे ब्रीडर खरीद के लाना है किसी अच्छी नस्ल के, यानी कि सोजत अगर आपको पसंद है तो आप लोग सोजत का ब्रीडर लेके आओ, अगर बीटल पसंद है तो बीटल का ब्रीडर आप लोग लेके आओ और उन बकरियों के ऊपर आप इन ब्रीडर को लगाओ, ताकि जो बच्चे आएंगे वो अच्छी क्वालिटी के होंगे और धीरे धीरे डेढ़ दो साल में आप लोग अपने फार्म पे एक काफ़ी अच्छी जो ब्रीड है वो विकसित कर सकते हो, जिससे कि आपका नुकसान भी कम से कम होगा और ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा आप लोगों को देखने को मिलेगा। क्योंकि शुरुआत में अगर आपके पास ज़्यादा बच्चे होंगे तो ज़्यादा आसानी से आप उनको बेच सकते हो, ज़्यादा प्रॉफिट आप लोगों को होगा। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी।